Cultivation of lady's finger. Most probably इसको okra प्लांट भी बोला जाता है लेडी फिंगर के, और मोस्ट प्रोबेबिलिटी ये क्या है कि एनुअल प्लांट होता है और मालवेसी फैमिली से बिलोंग करता है। मेनली अगर इसका ओरिजिन की बात करते हैं तो इथोपिया से इसका ओरिजिन देखा गया है। ये मोस्ट प्रोबेबिलिटी ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल जो रीजन होता है उसके अंदर ईजी वे से हम उसको ग्रो करवा सकते हैं। मोस्ट प्रोबेबिलिटी जो हार्वेस्टिंग सीजन होता है इसका या जो कंडीशन होती है almost forty to fifty days के बाद ही हम इसकी स्टार्ट कर सकते हैं। और ये क्या होती है ऑलमोस्ट तीन से चार मंथ तक कम्प्लीटली चलती रहती है, यानी कि स्टार्ट जो होती है एक डेढ़ महीने के बाद ही हो जाती है उसके कल्टीवेशन करवाने के बाद में, और उसको हम तीन चार महीने तक कंटिन्यूस वे से या रिपीटेशन में उसका हार्वेस्ट कर सकते हैं। इसके अंदर मोस्ट प्रोबेबिलिटी ग्रोइंग सीजन जो रहता है जून से जुलाई रहता है, लेकिन ऑलमोस्ट इसके अंदर क्या देखते हैं कि इसके अंदर ईजी वे से हम दो सीड डायरेक्ट ग्रो करवाते हैं सोइल के अंदर एक साथ में, उनके अंदर से फिर क्या होता है जो वीकर वन होता है उसको रिमूव कर देते हैं और जो स्ट्रॉन्गर वन होता है उसको हम दोबारा से ट्रांसप्लांट करवा देते हैं या उसको छोड़ देते हैं वहाँ पर ग्रोथ करने के लिए। अब इसके अंदर कल्टीवेशन के अंदर हम देखते हैं सबसे पहले तो जो लोकेशन होती है उसका सिलेक्शन देखते हैं हम। मोस्ट प्रोबेबिलिटी यहाँ पर सनी एरिया होना चाहिए और वेल ड्रेड सोइल की कंडीशन होनी चाहिए इसके अंदर। इसके अंदर मोस्ट प्रोबेबिलिटी फुल सनलाइट की रिक्वायरमेंट होती है इसकी मैक्सिमम ग्रोथ के लिए, क्योंकि जितनी ग्रोथ रहेगी उतनी ही इसके अंदर यील्ड की फॉर्मेशन की पॉसिबिलिटी रहती है। तो उसके बेसिस पर ही हम इसके अंदर क्या करते हैं, सोइल की प्रिपरेशन करते हैं। ऑलमोस्ट इसके अंदर जो सोइल होती है लूजनिंग कंडीशन के अंदर होनी चाहिए ताकि उसके अंदर से वाटर ड्रेनेज कैपेसिटी इंक्रीज हो या फिर जो एरेशन वाली कंडीशन होती है वो ईजी वे से होने पाए। ऑलमोस्ट ट्वेल्व इंच नीचे तक हम उसके अंदर प्लॉफिंग वगैरह करते हैं, ऑर्गेनिक मैटर या कंपोस्ट को अच्छे वे से डालते हैं उसके अंदर। और मोस्टली अगर वहाँ पर ये क्या करते हैं, सारे के सारी जो चीज़ें हम डालते हैं वो फर्टिलिटी को इंक्रीज करवा देते हैं जो सोइल होती है, और उसकी जो स्ट्रक्चर होती है उसको भी एक बेटर स्ट्रक्चर प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद में आता है कि सोविंग ऑफ सीड्स, यानी कि हमने सोइल को प्रिपेयर कर लिया है, अब उसके अंदर हम वहाँ पर सीड को सोविंग करवाते हैं या फिर सीड का ट्रांस सीड को ग्रो करवाते हैं। इसके अंदर मोस्ट प्रोबेबिलिटी हम एक इंच का डीप वहाँ पर होल की फॉर्मेशन कर देते हैं और उसके अंदर सीड को हम डालते हैं। और जो सीड की फॉर्मेशन के बाद जो ट्रांसप्लांटिंग हम करवाते हैं या फिर जो प्लांटलेट की फॉर्मेशन हो जाती है उसके अंदर मोस्ट प्रोबेबिलिटी बारह से अठारह इंच तो स्पेस उसके अंदर प्लांट के अंदर रहना चाहिए और दो से तीन फीट तक यहाँ पर रोज़ की बीच में स्पेस होना चाहिए, क्योंकि इसके लिए क्या होता है कि अच्छे से जैसे कि जो ब्रांचेज वगैरह है वो अपनी वेल डेवलप्ड ग्रोथ दिखाएंगी तो हर एक ब्रांचेज पे वहाँ पर जो okra या फिर lady's finger की फॉर्मेशन होती है तो वो वहीं पर क्या होता है जितना स्पेस मिलेगा उतना ही वो अच्छे से फैलने पाता है प्लांट और उतनी ही वो ग्रोथ करवाता है। इसके बाद में जैसे ही हमने ट्रांसप्लांटिंग करवा दी है तो उसके अंदर वाटरिंग की रिक्वायरमेंट रहती है। तो जैसे ही हमने वैसे घरों में आपने देखा होगा कि जो भी प्लांट वगैरह हम ग्रो करवाते हैं तो उसके जैसे ही हमने प्लांटिंग की उसके बाद ही हम उसको वाटरिंग देते हैं। तो सेम प्रोसीजर इसके अंदर भी हम फॉलो करते हैं। बट इसके अंदर ये कंडीशन नहीं होनी चाहिए कि वाटर उसके अंदर प्लांट के अंदर वहाँ पर वाटर लॉक्ड कंडीशन रहे या फिर खड़ा रहे उसके अंदर काफ़ी टाइम तक, तो उसके लिए वो हार्मफुल भी हो सकता है। तो इसके अंदर मोस्ट प्रोबेबिलिटी हमें इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए।
उसके बाद में इसके अंदर हम फर्टिलाइजेशन प्रोसेस का फॉलो करते हैं। इसके अंदर फर्टिलाइज़र को यूज करते हैं हम, या फिर आप ये कह सकते हैं जो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र हैं, या फिर जो भी क्या है कि कंपोस्ट कंडीशन के अंदर हम दे सकते हैं उसको। तो कोई भी जो मोस्ट प्रोबेबिलिटी इसके अंदर जो मैन्युफैक्चरर्स के इंस्ट्रक्शन भी लिखे हुए होते हैं जो हम ऑर्गेनिक या फर्टिलाइज़र यूज करते हैं इनके बेसिस पर, तो उसी के बेसिस पर हमें बैलेंस अमाउंट के अंदर उसको फर्टिलाइज़र देना पड़ेगा। वीडिंग एंड मल्चिंग, इसके अंदर मोस्ट प्रोबेबिलिटी हम क्या कर देते हैं कि वीड को वहाँ से कंट्रोल करने के लिए कई बार किसी भी चीज़ से वहाँ पर, या मोस्ट प्रोबेबिलिटी स्ट्रो वगैरह हो गए, स्ट्रेडेड लीव्स हो गई, उनसे हम कंप्लीटली जो रूट वाला सिस्टम होता है वहाँ से कंप्लीट मल्चिंग कर देते हैं, या आप ये कह सकते हो उसको कवर कर देते हैं। वहाँ से नीचे से सोइल वाली कंडीशन कवर हो गई तो ऑब्वियसली वीड को वहाँ से अच्छे से सनरेज नहीं मिलने पाएंगी, तो वो क्या करेंगी, वहाँ पर ग्रो नहीं करने पाएंगी। और इसके लिए बेसिस पे क्या हो जाता है कि उनका वीड वीड जो भी फॉर्मेशन होने वाली थी वो स्प्रेस कंडीशन के अंदर हो जाएगी, और वो नहीं फॉर्मेशन होगी तो सारा का सारा जो न्यूट्रिशन होगा वो प्लांट को ही मिलेगा। तो इसके अंदर और दूसरी कंडीशन क्या रहती है, अगर हम मुल्चिंग करते हैं तो उसके अंदर मोस्ट प्रॉपर्टी जो सोइल के अंदर मॉइस्चर कंडीशन रहती है तो वो भी वहाँ पर मेंटेन रहेगी, और दूसरा क्या होता है वो जो टेम्परेचर रहेगा उसको भी रेगुलेट करने का काम करेंगे। तो ये मल्चिंग वहाँ पर बहुत ज़्यादा एक बेस्ट वे से वर्क करने पाती है। उसके बाद यहाँ पर कुछ वैरायटी ऐसी होती है जिनको सपोर्ट की ज़रूरत होती है, ये थोड़ा ऑप्शनल रहता है अगर हम okra की बात कर रहे हैं, और वेजिटेबल के अंदर में भी ये कंपलसरी हो जाता है, लेकिन इसके अंदर नहीं है। जैसे जैसे मोस्ट प्रोबेबिलिटी जैसे कि इसके अंदर स्टाकिंग वगैरह हो गई, ट्रेलिसिंग हो गई, उनको सपोर्ट के बेसिस पे यूज किया जाता है, क्योंकि इसके अंदर क्या होता है जैसे जैसे उस वो अपराइट ग्रोथ होती हुई जाएगी तो कई बार जैसे वो लॉन्ग प्लांट हो जाता ज़्यादा, तो ये ना हो कि किसी भी रीज़न से वो वहाँ पर टेढ़ा हो जाए या वहाँ से फॉल ऑफ हो जाए, उसकी स्टेम के अंदर कोई भी ब्रेकिंग हो जाए, तो उस वजह से उसको सपोर्टिव मेजरमेंट दिया जाता है, न कि फ्रूट की वजह से इसके अंदर, ठीक है। तो इसके अगर वो कंडीशन आती है तो उसके अंदर रूट सिस्टम भी वहाँ पर से अपरूटेड हो जाता है, तो ये उसके लिए अच्छी नहीं रहेगी ये कंडीशन अगर हम उसको सपोर्ट ना दे तो। पेस्ट एंड डिजीज़ मैनेजमेंट, अगर कोई भी वहाँ पर आपको कोई भी ऐसी सरकमस्टांसेस दिखाई देती है, या फिर आप ये कह सकते हो कोई भी सिम्टम दिखाई देता है, क्योंकि साइड बाय साइड हम उसकी मॉनिटरिंग भी कर रहे हैं प्लांट की, अगर कुछ भी ऐसा आपको चीज़ें दिखाई दे रही हैं कि उसको वो हार्मफुल कर सकती है प्लांट को, तो जैसे कि इसके अंदर मोस्ट प्रोबेबिलिटी पेस्ट के अंदर जैसे एफिड्स हो गए, वाइट फ्लाइज हो गई या स्पाइडर माइट्स हो गए, और डिजीज़ की बात करते हैं इसके अंदर पाउडरी मिल्डी या फिर डैम्पिंग ऑफ जो डिजीज़ होती है वो मोस्टली देखने को मिलती है। अगर इनके हमें थोड़े से भी सिम्टम देखने को मिलते हैं तो हम उसको प्रिवेंशन के लिए जो भी मेडिसिन वगैरह या जो भी कंट्रोल मेजरमेंट होते हैं उनका यूज करेंगे। उस then उसके बाद हम करेंगे इसकी हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग जो होती है मोस्ट प्रोबेबिलिटी इसकी एक टाइम नहीं होती, मोस्ट प्रोबेबिलिटी आप कह सकते हो कि इसके अंदर टू मंथ तक चलती है, जैसा हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि इसके एक डेढ़ महीने के बाद ही प्लांट की ग्रोथ अच्छे से हो जाती है और उसके अंदर फ्रूट की फॉर्मेशन या okra की फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो जाती है और उसके बाद ही हम हार्वेस्टिंग करने लग जाते हैं।
धीरे धीरे इसके अंदर फ्लावरिंग होती जाती है और फ्रूटिंग की फॉर्मेशन होती जाती है और हम वैसे ही मल्टीपल टाइम या रिपीटेशन टाइम के अंदर इसकी हार्वेस्टिंग करते हैं और दो मंथ तक तो ईजी चलती है इसके अंदर। और ऑलमोस्ट इसके अंदर क्या होता है कि जो तीन से चार इंच का साइज़ होता है तब तक ये गेन करता है तो ऑलमोस्ट वो बेटर माना जाता है कि उसके अंदर अच्छे से डेवलप हो गया और तब हम उसका हार्वेस्ट कर लेते हैं। तो इसके बाद हार्वेस्ट करने के बाद हम इसको इजी स्टोर करके रख सकते हैं शॉर्ट टर्म के बेसिस पर भी और लॉन्ग टर्म के बेसिस भी। जो स्टोरेज की टाइप होती हैं, एक होती है शॉर्ट टर्म और दूसरी होती है लॉन्ग टर्म। उनके किसी लॉन्ग टर्म यानी कि लंबे टाइम के लिए, शॉर्ट टर्म यानी कि थोड़े टाइम के लिए। तो वो डिपेंड करता है कि आप कितने टाइम के लिए उसका स्टोर करके रखना चाहते हो, कितने टाइम में वो कंज्यूम हो जाएगा। मेनली ये इस पर डिपेंड करता है, हम उसका स्टोर कर लेते हैं।